नमस्कार दोस्तों, मैं ashishantil। आज मैं आपको Heart Attack, Heart Failure और हार्ट अरेस्ट, इन तीनों में फर्क बताऊंगा। ज्यादातर लोग सोचते हैं ये तीनों एक ही चीज होती है, ये तीनों की तीनों एक, लेकिन तीनों में फर्क होता है और बहुत फर्क होता है। क्या, एक बार समझना। आप जानते होंगे पूरी की पूरी बॉडी से जो हा-, जो ब्लड होता है डीऑक्सीजनेटेड, मतलब जिसमें CO2 होती है, वो हृदय में पहुंचता है, हार्ट में, हार्ट से फेफड़ों में, फेफड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड बाहर हो जाती है, ऑक्सीजन बैठ जाती है और हृदय के माध्यम से पूरी की पूरी बॉडी में ऑक्सीजन को पहुंचा दिया जाता है। यह हृदय का मेन काम होता है, कार्बन डाइऑक्साइड वाले खून को फेफड़ों तक पहुंचाना और ऑक्सीजन वाले खून को पूरी बॉडी के एक एक कतरे, एक एक अंग तक पहुंचाना, यह हृदय का काम होता है। यह बात आपको समझनी जरूरी है। अब इस काम में गलती कहां, दिक्कत कहां है? अगर खून, अगर खून हृदय तक पर्याप्त मात्रा में ना पहुंचे, खासकर ऑक्सीजनेटेड, ऑक्सीजनेटेड बोले तो ऑक्सीजन रिच, बोले तो जिसमें ऑक्सीजन वाला खून है, वो अगर हार्ट तक ना पहुंचे पर्याप्त मात्रा में, क्यों ना पहुंचे? क्योंकि कुछ नसों में कुछ ब्लॉकेज आ गई है, या तो उसमें फैट जमा हो गया है, या फिर उसमें कोलेस्ट्रॉल जमा हो गया है, या फिर ये कह सकते हो ब्लड क्लॉटिंग, कोई क्लॉटिंग हो गई है, रक्त का थक्का बन गया है, नसों में थक्का, नको-, नसों में ब्लॉक, ब्लॉकेज हो गई है, तो जिसकी वजह से ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट तक नहीं पहुंच पाता पर्याप्त मात्रा में। इसलिए इसको बोलते हैं अटैक होना, इसके ऊपर अटैक होना, Heart Attack. बंदा बच भी सकता है, मर भी सकता है। छोटा मोटा अटैक है तो बच जाएगा, बड़ा अटैक आया है मर जाएगा। बड़ा अटैक मतलब सप्लाई आई ही नहीं, हार्ट धड़कता रहेगा, दिल धड़कता रहेगा, लेकिन खून की सप्लाई नहीं मिली, नहीं मिली, नहीं मिली, अटैक हो गया। इसी प्रकार से अगर हृदय के द्वारा खून बाकी अंगों तक नहीं पहुंचाया गया पर्याप्त मात्रा में, क्योंकि मैंने क्या कहा, ऑक्सीजन वाले खून को पूरी बॉडी के दिमाग से लेके बिल्कुल पैर तक, बिल्कुल नीचे तक, हर जगह तक ऑक्सीजन वाले खून को, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पहुंचाता है हार्ट, लेकिन नहीं पहुंचा पाया, वो फेल हो गया, वो पहुंचाने में, ब्लड को पहुंचाने में फेल हो गया, उसको बोलते हैं फेलियर। जिसकी वजह से सभी, अगर ब्रेन को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन और ब्लड ना मिले, ब्रेन खत्म हो जाएगा, वो डैमेज हो जाएगा। ऐसी लीवर, किडनी, सभी को, सभी को ऑक्सीजन वाला खून यानी कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड की आवश्यकता होती है, लेकिन दिल वो आवश्यकता पूरी करता है, लेकिन ये पहुंचा नहीं पाया। क्यों? क्योंकि इसकी स्पीड कम हो रखी थी।
इसकी स्पीड कम हो रखी थी धड़कने की। धड़कने की स्पीड कम क्यों हो रखी थी? क्योंकि यहां ऊपर वाले हिस्से में, जिसको हम बोलते हैं राइट एट्रियम या राइट ऑरिकल, इसको हम बोलते हैं, यहां पर एक, एक, एक चीज होती है जिसको बोलते हैं सीनो एट्रियल, सीनो एट्रियल नोड, जिसको एस ए नोड कहा जाता है। ये वो नोड होता है, ये वो पॉइंट होता है जहां से हमारा पूरा का पूरा दिल धड़कता है, धड़कता है, पूरा का पूरा दिल धड़कता है। इसमें कोई प्रॉब्लम आई हो या डायबिटीज वाला बंदा हो, पैंसठ साल से ज्यादा उम्र हो चुकी है और ओवरवेट हो चुका हो, बीपी हाई हो, कोरोनरी आर्टरी डिजीज हो, उन कई कारणों की वजह से धड़कन कमजोर हो जाती है और कमजोर होने के कारण वो सभी जगह तक खून नहीं पहुंचा पाती, फेल हो गई। फेल तो सभी के सभी अंग फेल, Heart Fail, बंदा खत्म। और अब तीसरी बात, अगर ये वाला जो नोड है जिसको ओरिजिनल नेचुरल पेसमेकर कहते हैं, क्योंकि दिल इसी की वजह से धड़कता है, नहीं किसी और की वजह से नहीं, इसकी वजह से। तो सीनो एट्रियल नोड अगर ये किसी वजह से डैमेज हो जाए, वो जेनेटिक भी हो सकता है और इसके कई रीजन है, और कई रीजन तो हमारे वैज्ञानिकों को पता भी नहीं है क्यों बंद हो गया। मतलब हार्ट पंप करना, पंप करना बंद हो गया, वो अरेस्ट हो गया। अरेस्ट मतलब बंद हो गया, बंद, वो पंप नहीं कर रहा, वो बंद हो गया, उसको बोलते हैं हार्ट अरेस्ट, जिसको कार्डिक अरेस्ट भी बोला जाता है। तो इस तक सप्लाई नहीं पहुंची, अटैक हो गया। इसने सप्लाई नहीं पहुंचाई, फेल हो गया। नहीं पहुंची, अटैक, नहीं पहुंचाई, फेल, और ये खुद बंद हो गया, अरेस्ट। ये तीनों अलग होती हैं और तीनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। खैर, मौत तो मौत होती है, वो एक अलग मुद्दा है। उम्मीद करता हूं ये सारी बातें समझ में आई होगी। ऐसे और मुद्दे लेकर आऊंगा, मैं फिर आऊंगा, जरूर आऊंगा। नमस्कार।